Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज के हम वीडियो में जानेंगे दरोगा भर्ती से रिलेटेड कुछ अहम बातें। फ्रेंड्स, वैसे तो आप सभी को पता ही है कि यूपीएसआई सवालों के बवंडर में फंसा हुआ है, अभी रिसेंटली की बात करें तो। और अभी इसके साथ ही एक याचिका दर्ज की गई है कोर्ट में। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में जानेंगे। क्या bharti bord मान्य करेगा और किस बेस पे याचिका दर्ज की गई है। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ हो तो क्या आपको दोबारा चांस मिल सकता है? सब कुछ हम बहुत ही सेपरेट तरीके से डिस्कस करेंगे। उससे पहले चैनल पे अगर आप नए आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगे की अपडेट मिलती रहे। फ्रेंड्स, ई पेपर वाले भैया ने एक आर्टिकल पब्लिश किया है, उसके बारे में जानेंगे। साथ ही फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे अभी दरोगा भर्ती पेपर को लेकर जो भी अटकलें लगाई जा रही हैं, क्योंकि धांधली का जो संकेत आ रहा है वो बहुत ही गंभीर है और इसको लेकर अब CANDIDATE आवाज़ भी उठा रहे हैं। मांग बस यही है कि भर्ती रद्द ना की जाए, शिफ्ट वाइज जांच की जाए। साथ ही फ्रेंड्स, अगर धांधली पकड़ी गई है तो उन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए और ऐसा होना भी चाहिए। bharti bord को इस पर एक्शन लेना भी चाहिए, क्योंकि जो मेहनत कर रहे हैं, प्रशिक्षु हैं, CANDIDATE हैं, कहीं ना कहीं उनका जो है सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। अब साथ ही फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हैं अभ्यर्थी के आवेदन पर बोर्ड क्यों रहा है खामोश। जी हाँ फ्रेंड्स, एक अभ्यर्थी के द्वारा जो है एसआई भर्ती को लेकर कोर्ट में दायर याचिका दायर की गई है। अब अभ्यर्थी का क्या कहना है देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश एसआई भर्ती परीक्षा में बीमार अभ्यर्थी की परीक्षा जो है दोबारा मौका न देने के कारण जो है इस CANDIDATE ने ये याचिका दायर किया है, जबकि इसने दो दिन पहले ही bharti bord को जो है सूचित कर दिया था, ठीक है, कि मैं अभी बीमार हूँ और मुझे अगले पाली में जो है एग्जाम देने का मौका दिया जाए। लेकिन इस पर जो है पुलिस bharti bord बिल्कुल खामोश रहा। अब देखिए फ्रेंड्स, ये बेस क्या है। सबसे पहले अगर हम थोड़ी इसकी स्टार्टिंग की बात करें तो ये याचिका आदित्य पांडे की तरफ से दी गई है। हाईकोर्ट ने ये कहा है कि जब अभ्यर्थी ने मामले में लगातार बोर्ड के समक्ष परीक्षा में शामिल होने के लिए जब दोबारा मौका देने के लिए आवेदन किया तो उसको नजर आ, मतलब नज़रअंदाज क्यों किया गया है, ये कोर्ट का कहना है bharti bord को डायरेक्टली। कोर्ट ने मामले में अगली सुनवाई की तिथि 16 दिसंबर तय की है। याची के अधिवक्ता धर्मेंद्र कुमार पांडे ने बताया है कि बोर्ड ने उत्तर प्रदेश एसआई भर्ती परीक्षा तीन चरणों में कराई है। याची को दूसरे चरण में परीक्षा देनी थी, लेकिन परीक्षा से दो दिन पहले ही वो बीमार हो गया था। इस संदर्भ में उसने बोर्ड को ईमेल आईडी पर पत्र भेजा और दूसरे चरण में ही परीक्षा में शामिल होने की भी मांग की थी, लेकिन बोर्ड की ओर से कोई भी जवाब नहीं दिया गया, या आप एक तरह से कह सकते हैं इग्नोर कर दिया गया है।
अब याची ने कोर्ट के सामने गुहार तो लगाई है। अब बोर्ड के जो अधिवक्ता हैं उन्होंने पहले तर्क दिया, एसआई परीक्षा में किसी भी मतलब किसी को भी दोबारा परीक्षा में शामिल होने का मौका नहीं दिया गया है, ये बोर्ड की तरफ से कहा गया है। लेकिन कोर्ट ने इस बात को विपक्ष से जो हलफनामा देने को कहा तो इस पर नए तथ्य सामने आए हैं, यानी कि पहले जो है 135 अभ्यर्थियों को दोबारा परीक्षा में शामिल किया गया है और यही बेस बना CANDIDATE इसीलिए जो है कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है ताकि बीमार की वजह से जब मैं एग्ज़ाम नहीं दे पाया तो मुझे एक मौका दिया जाए, जो पहले भी हो चुका है। और जो भी CANDIDATE किसी कारण नहीं पहुंच पाए, बस लेट हो गई हो, ट्रेन लेट हो गई हो या फिर कुछ देर बाद पहुंचे, उनकी एंट्री नहीं हुई हो, तो उनको दोबारा से मौका जो है दिए जाने की बात के लिए ये याचिका दायर की गई है। और ये है, अब देखिए फ्रेंड्स, बात यहाँ ये आ जाती है कि इस पर bharti bord क्या एक्शन लेता है, क्या मंजूरी दी जाती है, जल्दी इसका निर्णय देखने को आप सभी को मिलेगा। वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही। आगे अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। Thanks for watching, take care.